नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है shivay astrologer में। आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही अच्छी जन्म कुंडली का फलादेश करेंगे और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय रहेगा। आप इस वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इस वीडियो में मैं आपको केपी कृष्णमूर्ति और वैदिक ज्योतिष के द्वारा फलादेश करूंगा। मेनली हम जो है वो केपी कृष्णमूर्ति का प्रयोग करेंगे, क्योंकि इसमें महत्वपूर्ण कारण ये है कि यहाँ पे हम दो जुड़वा बच्चों की, यानी दो जुड़वा जो लोग हैं उन लोगों की कुंडली का फलादेश करेंगे। जैसा मैंने सीखा है, जिस तरह से मेरे को आता है, तो मैं उस तरह से आपको बताता हूँ। हो सकता है आप इस चीज़ को न माने, आपको अजीब लगे, आपको लगे कि भाई ये गलत है, तो हो सकता है ये आपका मत है, परंतु जिस तरह से मैंने सीखा है, परिणामों को देखा है, एक्सपीरियंस लिया है, तो उस हिसाब से मैं आपको जो है वो जुड़वा बच्चों की कुंडली का कैसे फलादेश किया जाता है वो आपको मैं बताऊंगा। ये जो फलादेश है हम वैदिक ज्योतिष के माध्यम से भी कर सकते हैं। जो लोग वैदिक ज्योतिष में जुड़वा बच्चों के फलादेश करते हैं, जो बहुत ज़्यादा ही एक्सपर्ट्स हैं, वो कर सकते हैं। मेरे को वैदिक ज्योतिष के अनुकूल जो है वो इस तरह के दो जुड़वा बच्चों का फलादेश करना नहीं आता है, तो मैं केपी कृष्णमूर्ति के माध्यम से करूंगा। मैं वैदिक ज्योतिष के द्वारा फलादेश करता हूं, लेकिन जुड़वा बच्चों का फलादेश नहीं कर सकता, तो मैं केपी कृष्णमूर्ति पद्धति का प्रयोग करूंगा। केपी कृष्णमूर्ति के द्वारा हम जो है वो आराम से निकाल सकते हैं। तो अब ये जो जन्म कुंडली आपके ठीक सामने है, इसमें जो बच्चे हैं, तो जो बड़ा बच्चा है वो 20 मिनट का है, यानी नौ बज के बीस मिनट का, और जो उससे छोटा है वो नौ बज के पच्चीस मिनट का है। तो दोनों में पाँच मिनट का अंतराल है। हमने इसको आगे पीछे करके देखा तो इसमें 12 मिनट के बाद शुक्र का, सॉरी बुध का उप नक्षत्र चेंज होता है, उसके अलावा कोई चेंज नहीं है, लेकिन इतना गैप है नहीं, तो इसलिए हम जो है वो इसको कृष्णमूर्ति पद्धति के द्वारा ही समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, जब आप जन्म कुंडली को देखते हो तो जब हमने देख लिया कि भाई ये जो जन्म कुंडली है ये उस जातक की है, अब हमें पता चल गया कि ये दोनों जुड़वा हैं, तो दोनों का एक जैसा भाग्य हो नहीं सकता, तो दोनों में कुछ ना कुछ जो है वो चेंजेस जरूर है। अब वो चेंजेस क्या हो सकते हैं, तो उसको फलादेश करने के लिए कैसे करेंगे? सबसे पहले तो आपकी जन्म जो सॉफ्टवेयर है उसके अंदर रोटेशन का सॉफ्टवेयर आएगा, यानी कुंडली का रोटेशन कर लो। जब हम माता के बारे में, पिता के बारे में, भाई बहनों के बारे में, पड़ोसियों के बारे में जब आकलन करते हैं तो हम हाउस रोटेशन करते हैं, जो इसमें एक बहुत बढ़िया सॉफ्टवेयर में सिस्टम है। तो आप भी इस तरह का जो है वो फलादेश कर सकते हो। ये जो है वो सॉफ्टवेयर ज्योतिष दीपिका है और ये फ्रीली मार्केट में अवेलेबल है, इसका आप प्रयोग कर सकते हो, ये मार्केट में फ्रीली अवेलेबल है। तो हम हाउस रोटेशन के द्वारा यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे कि हाउस को रोटेट कर लेंगे। जैसे कि तीसरा घर, यानी कि ये जो है वो बड़े लड़के की कुंडली है, तो जो छोटा भाई है उसके लिए हम क्या करेंगे, तीसरे घर को लगन बना लेंगे। ये मैंने जो सीखा है उसकी मैं बात कर रहा हूँ, हो सकता है आपका मत अलग हो सकता है, तो उस हिसाब से आपने यहाँ पे क्या करना है कि तीसरे घर को लग्न बना लेना है। अब आपके सामने जो है वो परिणाम बिल्कुल बदल जाएंगे। तो अब आपको यहाँ पे फलादेश करना है। अब जातक को शुक्र की दशाएं चल रही है और जातक के क्या क्या परिणाम हो सकते हैं। देखिए, यहाँ पे समझने वाली बात है, अगर हम पहले सबसे पहले वैसे जो जन्म कुंडली को देखते हैं तो लग्न का उप नक्षत्र स्वामी बुध है, यानी कि लग्न का उप नक्षत्र स्वामी बुध है जो ग्यारहवां, छठा और नौवां कर दे रहा है, तो बहुत अच्छा दे रहा है। तो यहाँ पे बहुत अच्छे परिणाम आएंगे। और बुध जो है वो जन्म कुंडली में आपके केतु के नक्षत्र में है और केतु के ही उप नक्षत्र में है। तो बुध को अगर आप देखते हो तो आठ, ग्यारह, छह, नौ के परिणाम दे रहा है, यानी बहुत अच्छे परिणाम दे रहा है और जबरदस्त परिणाम दे रहा है। और यहीं पे आप अगर देखेंगे तो आपका यहाँ पे जो है वो केतु के नक्षत्र में जिसमें ग्यारह और आठ दे रहा है, इसका मतलब है अचानक धन प्राप्ति के योग दे रहा है। तो ये उस व्यक्ति की कुंडली है जो नौ बज के पच्चीस मिनट पे पैदा हुआ है, यानी दोनों ही लड़के जो हैं वो इसी समय के लगभग इनकी कुंडलियों में तब्दीली नहीं आ रही। लेकिन हम जब बड़े भाई की या फिर इन दोनों की कुंडलियों में हम तीसरे घर को लगन बनाएंगे, क्योंकि छोटे भाई का आंकलन लगा रहे हैं, तो हमें छोटे भाई के आंकलन के लिए हमें बड़े भाई वाली कुंडली को तीसरा घर बनाना पड़ेगा। तो इसलिए हम यहाँ पे इस तरह से इसका फलादेश करेंगे। अब जब हम इस कुंडली के अंदर देखेंगे कि भाई जो हमने तीसरा घर बनाया है लग्न, वो बन गया आपका मीन लग्न। यहाँ पे तीसरे घर के अंदर मीन राशि आती है, तो मीन लग्न बन गया है। और मीन लग्न के बाद अब इसके भावों का कस्पल देखना, यानी कि इसके तीसरे भाव में गुरु और राहु का चंडाल दोष था, यानी कि इस जातक के पराक्रम के अंदर जो है वो गुरु चंडाल दोष लगा हुआ था, इसके लग्न के अंदर है। देखिए इसमें भी गुरु चंडाल दोष नहीं बन पाता है, क्योंकि गुरु और राहु के बीच में जो है वो दूरी काफी ज्यादा है। यहाँ पे जो है वो गुरु और राहु के बीच में दूरी ज्यादा है, इसमें क्या गुरु चंडाल दोष बनता है, आप इसको भी देख सकते हैं। यहाँ पे 26 डिग्री का गुरु है, 4 डिग्री का जो है राहु है, नहीं बनेगा। लेकिन यहाँ पे लग्न में गुरु आ गया। अब इस जातक के यहाँ पे जो है वो कोई बड़ा राजयोग नहीं था, यानी कि अगर आप देखोगे इस जन्म कुंडली के अंदर तो आप देखिए लग्न में मकर राशि का शुक्र है, तो यानी कि अच्छा है, कोई कमी नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो छोटे वाले भाई के जो हैं वो गुरु मीन राशि का गया, हंस नाम का पंच महापुरुष योग बना दिया, बहुत बड़ा राजयोग दे दिया। साथ में केतु कन्या राशि का है, कन्या राशि का केतु भी बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। यहाँ पे इसके भाव, इसके जो है वो भाग्य भाव में केतु जो है वो इसको लकीर खींच रहा था, काट रहा था। इसके सप्तम भाव में आया तो सप्तम भाव में कुछ ना कुछ कमी करेगा, तो सप्तम भाव में यह कर सकता है कि भाई विवाह लेट कर सकता है, या फिर पहला कोई प्रेम संबंध टूट जाएगा। इसमें क्या कर रहा है, भाग्य को ही लेट कर देगा। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी चीज आपको देखने को मिलेगी। तो इसने आपने जैसे ही लगन चेंज किया तो काफी चीजें खुल जाएगी। इसमें लगन चेंज करते क्या हुआ कि इसके केंद्र में दसवें घर में सूर्य, बुध और शनि आ गए। शनि जो है वो यहाँ पे जरूर थोड़ा सा नेगेटिव है, लेकिन केंद्र में आ गया, और केंद्र में आने से शनि मजबूत हो जाता है। केंद्र में आने से जो है वो अच्छे परिणाम देगा, क्योंकि लाभ का स्वामी है वो दसवें घर में आ गया, पूरक हो गया। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो छठे घर का मालिक दसवें घर में आया, तो यानी कि नौकरी कामकाज सबके लिए बढ़िया हो गया। इस जन्म कुंडली के अंदर हम इतना बदलाव देख सकते हैं। अगर जुड़वा बच्चों की जन्म कुंडली है तो इस तरह से हम देखेंगे। अब इसमें हम देखेंगे, जैसे मैं आपको आंकलन के लिए बता देता हूँ, पहले बच्चे की जो है वो मैरिटल लाइफ में काफी दिक्कतें रही है।
और मैरिटल लाइफ जो है इसकी खराब हो चुकी है, यानी कि इसकी पत्नी के साथ जो है वो डिवोर्स तलाक का मैटर चल रहा है। अब क्या इसका ऐसा ही होगा, उसको हम आंकड़ा लगाते हैं। सबसे पहले आप ये देखिए कि लग्न का उप नक्षत्र स्वामी कौन है। लग्न का उप नक्षत्र स्वामी शुक्र है और शुक्र जो है उसमें जो है वो बुध था और शुक्र जो है वो अनटानेंटेड है। शुक्र दसवें घर का परिणाम दे रहा है और आठवें और तीसरे घर का भी परिणाम दे रहा है और सूर्य के नक्षत्र में है, यानी कि हम यहाँ पे जो है वो पूर्ण रूप से शुक्र को देखते हैं। शुक्र जन्म कुंडली में नवें घर का परिणाम दे रहा है, दसवें का दे रहा है, छठे का दे रहा है, तीसरे आठवें का दे रहा है और तीसरे आठवें का तेज गति दे रहा है, यानी कि जातक को बहुत टैलेंटेड है, साइंटिस्ट जैसे नवें घर का परिणाम दे रहा है, इसका मतलब है जातक घर से बाहर जाएगा, यानी कि विदेश में पढ़ सकता है या अपने जहाँ पे जन्म आया वहां से दूर जाके पढ़ेगा। दसवां घर दे रहा है, इसका मतलब है मैनेजमेंट में भी रहेगा, ये बहुत ही अच्छा परिणाम दे रहा है। तीसरे आठवें का दे रहा है, इसका मतलब सॉफ्टवेयर या इस तरह की टेक्निकल इंजीनियरिंग या साइंटिस्ट टाइप की पढ़ाई में जातक की रुचि रहेगी। अब नौ घर दे रहा है, नौ का मतलब क्या होता है, अगर हम जातक के वैवाहिक जीवन की बात करते हैं, नौ का मतलब है सेकंड मैरिज या फिर जो है वो लेट विवाह या फिर पहली सगाई टूट जाना और विवाह फिर लेट हो जाना। जैसे कि जातक की जो है वो तीस सत्ताईस अट्ठाईस साल में एक सगाई होती है, वो टूट जाती है, उसके तीन चार साल बाद शादी के योग बनते हैं। तो इस तरह की चीज़ों में जब होता है, जब लग्नेश कहीं ना कहीं नवे घर को सिग्निफिकेट कर देता है तो जातक के डिले आता है। केपी वाले इसे अच्छी तरह से समझते हैं। अब हमने ये देख लिया, हमें लगा कि भाई हो सकता है डिले मैरिज हो या फिर सेकेंड मैरिज। यहाँ पे ज्यादातर चांस शुक्र जो है वो दिखा रहा है तो सेकेंड मैरिज का, क्योंकि सूर्य जो है वो यहाँ पे छह और नौ दिखा रहा है, यानी कि एक शादी टूट के दूसरी हो, इस तरह के योग बना रहा है। तो क्या ऐसा ही होगा, वो हम देख लेंगे आगे। अब बात हम जब से शादी की कर रहे हैं तो शादी को ही कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ पे सप्तम भाव को देखते हैं सबसे पहले। तो सप्तम घर का जो उप नक्षत्र होगा, जैसे सप्तम घर जो है उसका उप नक्षत्र केतु है। केतु शुभ नहीं होता है, केतु जो है वो जन्म कुंडली के यहाँ पे सातवें घर में बैठा है, कन्या राशि में बैठा है, बुध की राशि में कन्या में बैठा है, बहुत अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। केतु जो है वो जन्म कुंडली के अंदर देखोगे तो छठे घर को सिग्निफिकेट कर रहा है, यानी कि अपने घर को काट रहा है। केतु सूर्य के नक्षत्र में है और शनि के उप नक्षत्र में है, यानी कि यहाँ पे देखते हैं तो सूर्य और शनि के उप नक्षत्रों में है। अब क्या रिजल्ट होंगे वो देख लेते हैं। यहाँ पे जब हम आते हैं तो केतु को देखते हैं, केतु नवा छठा और छठा कर दे रहा है, तो ये तो अशुभ है। छठा जो है वो डिनाई कर रहा है और नवा भी डिनाई कर रहा है, तो एक माइनस पॉइंट हो गया। केतु सूर्य के नक्षत्र में था, जो छठा और नवा फिर से डिनाई कर रहा है, यानी कि जातक की तो एक सगाई शादी जो है वो टूटेगी और फिर जो है वो इसकी जो है वो यहाँ पे काम जो है वो डिले होगा या फिर मतलब दूसरी शादी होगी। क्या ऐसा ही होगा? इस चीज को समझने के लिए आपको क्या करना होगा कि आपको सातवें घर के ठीक सामने वाले जो प्लेनेट होते हैं, सिग्निफिकेटर भाव ग्रह, उनको देखना है। क्या उनमें सप्तम घर का कस्पल सबलॉर्ड और उसका स्टार लॉर्ड आ रहा है, यानी कि केतु और सूर्य क्या आ रहे हैं? तो यहाँ पे आप देखोगे तो केतु भी नहीं है और सूर्य भी नहीं है। इसका मतलब है कि ये जो नौ नंबर जो दे रहा है ना, वो विवाह के लिए नहीं है, वो है आपकी विदेश यात्रा के लिए, ये डिले मैरिज के लिए हो सकती है। वो आपकी जो है वो कहीं ना कहीं क्या हो सकती है आपके लिए, यहाँ पे मान सकते हो कि भाई आपका जो है वो स्थान परिवर्तन हो जाए।
आपकी सगाई टूट के फिर शादी हो सकती है, यानी कि जैसे छह नंबर दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो है वो केतु भी नहीं आ रहा है और आपका जो है वो आपका नहीं आ रहा है केतु का नक्षत्र सूर्य भी, इसका मतलब है आपका विवाह नहीं टूटेगा। हाँ, डिले हो सकता है, जैसे कि जब तक कि इकतीस बत्तीस तैंतीस साल में शादी हो सकती है, लेकिन विवाह नहीं टूटेगा। यहाँ पे एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है जिसको आपको समझना है। जैसे कई बार हम देखते हैं लग्न जो है वो आठवें घर में चला जाता है, लेकिन लग्न के ठीक सामने नहीं दिखाता। इसका मतलब है कि वो आठवें घर के परिणाम अचानक धन प्राप्ति गंदी आदतों में या फिर चोट लगने वाली चीजों में देगा, लेकिन लग्न में उम्र कम नहीं करेगा। हाँ, चोट लग सकती है लेकिन उम्र कम नहीं होगी। तो इस तरह से आपको यहाँ पे सिग्निफिकेटर ग्रहों को देखना पड़ेगा, तब आपको बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। तो हमने यहाँ पे इस तरह की चीजों को देखा। अब हम इसके बाद में इसकी प्रोफेशनल लाइफ के बारे में देख लेते हैं। प्रोफेशनल लाइफ की बात करते हैं, दसवें घर का उप नक्षत्र शनि है भाई। सारा ही कुंडली बदल गई है जब हमने तीसरे घर का यानी छोटे भाई के लग्न को बनाया। तो दसवें घर का उप नक्षत्र जो है वो शनि है, और शनि जो है वो जन्म कुंडली के अंदर नौवें घर को दिखाता है, ग्यारहवें बारहवें घर को दिखाता है, यानी कि हर जो भाव है वो कहीं ना कहीं नौवें घर को दिखाता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि शनि जो है वो केतु के नक्षत्र में है। अब यहाँ पे देखिए कि जो शनि महाराज है वो छठे नौवें ग्यारहवें बारहवें के परिणाम दे रहा है, यानी कि शनि बहुत अच्छा परिणाम दे रहा है, छठे को ग्यारहवें से जोड़ रहा है, नौवें को भी जोड़ रहा है, इसका मतलब हमें परिणाम बहुत ही अच्छे मिलेंगे। शनि केतु के नक्षत्र में तो नवा और छठा, तो नौकरी के और प्रोफेशन के हिसाब से अगर छठा घर आ जाता है, नवा घर आता है, तो हम जगह को चेंज करके या फिर जो है वो कहीं ना कहीं अपने घर से दूर रह के यात्रा करके हम जो है वो अच्छा लाभ कमा सकते हैं। यहाँ पे देखोगे तो नौ और बारह का योग ज़्यादा है, इसका मतलब जातक कहीं विदेश में गया होगा या विदेश में रह रहा होगा, तो ये जातक विदेश में ही रहता है और विदेश में पढ़ाई कर रहा है, तो ये इसके बहुत अच्छे योग आ रखे हैं। इस तरीके से होता है यहाँ पे समझने के लिए। और इसके बाद अगर हम हेल्थ की बात करते हैं तो लग्न का उप नक्षत्र स्वामी शुक्र है। शुक्र यहाँ पे दसवें घर के साथ तीसरे और आठवें घर को दिखा रहा है, तो ये थोड़ा सा तकलीफ का विषय है। और शुक्र जो है वो सूर्य के नक्षत्र में है, तो यहाँ पे हम जाके देखते हैं तो हमें पता चलेगा कि शुक्र जो है वो नौवें घर को भी सिग्निफिकेट कर रहा है, इसका मतलब है रिकवरी दिखा रहा है। बहुत अच्छा रिजल्ट यहाँ पे पहले भी, यानी ए सिग्निफिकेटर आ गया, ये सबसे तेज रिजल्ट देता है। तो यहाँ पे नौवें घर को दिखाता है, इसका मतलब है हमें लाभ के योग है। शुक्र जो है वो सूर्य के नक्षत्र में, वो भी हमें नवा घर दिखा रहा है, इसका मतलब है कि अगर छोटी मोटी परेशानी है तो हमें हेल्थ में रिकवरी के भी अच्छे योग है। अब अगर अब यहाँ पे अगर अगर देखेंगे, यहाँ पे जो लग्न है, लग्न के ठीक सामने ना तो शुक्र है ना ही सूर्य है, तो ये जो शुक्र और सूर्य जो छह और आप आठ लेके बैठे हैं, तो ये हमें लग्न को हार्मफुल नहीं करेंगे, ये हमें लग्न को जो है वो परिणाम है हार्मफुल वाला नहीं देंगे। ये हमें क्या देंगे कि छठे घर का मतलब है हमें नौकरी, आठवें घर का मतलब है अचानक प्राप्ति, अपॉर्चुनिटी, या फिर कोई ना कोई पीएचडी या गहन अध्ययन वाला विषय जिसके ऊपर हम जो है एजुकेशन कर रहे हैं, उन सब चीज़ों के अंदर रुचि दिखाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे केपी के द्वारा आप फलित कर सकते हैं। अगर आप जैसे नाड़ी एस्ट्रोलॉजी करते हैं तो नाड़ी में जब judwaa bacho ki kundli आती है तो कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो वहाँ पे भी हम जो हैं वो इस तरह से हाउस रोटेशन करके इन जन्म कुंडलियों का आराम से फलादेश निकाल सकते हैं। तो आज का ये जो वीडियो था आपको कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।